नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता। हाजिर हूं आपके सामने SOLID STATE से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा लेक्चर किस पर बेस्ड है? Inelastic scattering of photon by phonon. ठीक है, ये क्या रहने वाला है आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है। ठीक है, जैसे कि पिछले लेक्चर में हमने किसके बारे में डिस्कस किया था, कॉन्सेप्ट ऑफ Phonon के बारे में डिस्कस किया था। फिर उसके हमने क्या डिस्कस किया था कि मोमेंटम ऑफ Phonon क्या होता है। और जब हम मोमेंटम ऑफ Phonon को डिस्कस कर रहे थे तब वहाँ पर हमारे सामने दो रिएक्शन आई थी या फिर दो प्रोसेस आई थी। एक को हमने क्या बोला था, नॉर्मल प्रोसेस या फिर एन प्रोसेस बोला था, और एक को हमने क्या बोला था, you process बोला था। और हमने ये पढ़ा था कि जो नॉर्मल प्रोसेस होती है वो कैसी होती है, एक टाइप की इलास्टिक स्कैटरिंग होती है। यानी जब कोई फोटोन किससे टकराता है, किसी एक क्रिस्टल से टकराता है, और जब टकराता है तो वो जो है फिर स्कैटर्ड होता है, तब वो स्कैटरिंग कैसी होती है, इलास्टिक स्कैटरिंग होती है। तब उस टाइप के प्रोसेस को हम क्या बोल देते हैं, एन प्रोसेस बोल देते हैं। और इस एन प्रोसेस के दौरान न तो कोई Phonon क्रिएट होता है और न ही कोई Phonon एब्जॉर्ब होता है। ठीक है, ऐसा हमने पढ़ा था। फिर जो दूसरी प्रकार की जो हमारा प्रोसेस थी वो क्या थी, you process थी। और हमने ये पढ़ा था कि you process एक टाइप की Inelastic scattering है। ठीक है, यानी जब कोई फोटोन किसी एक क्रिस्टल से टकरा रहा है और जो टकराने पर या फिर जो स्कैटरिंग है उस फोटोन के किसी क्रिस्टल के साथ वो कैसी है, इनइलास्टिक है, तब इस टाइप के प्रोसेस को हमने क्या बोला था, you process बोला था। और हमने देखा था कि you process के दौरान या तो कोई Phonon क्रिएट होता है या फिर कोई Phonon क्या हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है। ठीक है, उसे हमने क्या बोला था, you process बोला था। तो you process से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट बात हम क्या नोट करेंगे पिछले लेक्चर से, वो ये है कि you process कैसी, कैसी होती है, इनइलास्टिक होती है। और इस you process के दौरान या तो कोई Phonon क्रिएट होता है या फिर कोई Phonon क्या हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है ना। अब अगर आपने बस इतना सब पढ़ लिया तो अब आते हैं आज की हेडिंग पर या फिर आज के टॉपिक पर। टॉपिक का नाम क्या है, inelastic scattering of photon by phonon. Again यहां पर एक जो पहला वर्ड है वो क्या है मेरे पास, इनइलास्टिक है। और कैसी है, स्कैटरिंग है। कैसी स्कैटरिंग है, Inelastic scattering है। और हमने पिछले वाले लेक्चर में डिस्कस किया था, यानी you process में हमने डिस्कस किया था कि जब भी Inelastic scattering होती है तो वहां पर क्या होता है, या तो Phonon क्या होगा, क्रिएट होगा, या फिर Phonon क्या होगा हमारा, एब्जॉर्ब होगा। तो यहाँ पर भी इस टाइप की स्कैटरिंग में भी, यानी जब कोई फोटोन किसी Phonon से क्या होगा, टकराएगा, यानी कहने का मतलब है, टकराने का मतलब, स्कैटरिंग का मतलब यहाँ पर किससे है, इंट्रैक्शन से है। यानी जब कोई फोटोन Phonon के साथ इंटरेक्ट होगा, वो इंटरेक्ट होने के दो वे हो सकते हैं, या तो वो क्या कर रहा होगा, Phonon को एब्जॉर्ब कर रहा होगा कोई फोटोन, या फिर क्या कर रहा होगा, कोई फोटोन किसी Phonon को इमिट कर रहा होगा, या फिर उसको क्या कर रहा होगा, क्रिएट कर रहा होगा। तो यहाँ पर दो केस हो सकते हैं कि absorption of Phonon और इमिशन ऑफ Phonon, दो केस हो सकते हैं। सिंपल स्कैटरिंग का यहाँ पर मतलब क्या हुआ, इंटरेक्शन हुआ कि क्या होगा जब कोई फोटोन किसी Phonon के साथ क्या होगा, इंटरेक्ट होगा। ठीक है, तो हमने इसको स्कैटरिंग क्यों बोला फिर, because phonon and photon both are particle, then we can consider the interaction between photon and phonon as a scattering. ठीक है, स्कैटरिंग वाला झमेला खत्म हो गया, मतलब समझ में आ गया कि स्कैटरिंग क्यों बोला, क्योंकि दोनों क्या है, पार्टिकल हैं, और दोनों जब एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट होंगे तब उस टाइप के इंटरेक्शन को हम क्या बोल देंगे, स्कैटरिंग बोल देंगे। ठीक, क्लियर हुई बात।
ओके, तो यहाँ पर लिख के चलेंगे अब हम, तो पहली लाइन तो क्या लिखेंगे कि whenever a photon is interact with phonon then there will be either creation और absorption of phonon. ठीक है, क्लियर हुई बात। तो in this type of scattering, तो यहाँ पर लिखो, इस हेडिंग डालो और यहाँ पर लिखो in this type of scattering, this type of scattering, यानी कैसी स्कैटरिंग, इनइलास्टिक। ठीक है, तभी हमने क्या लिखा, दिस टाइप ऑफ, दिस टाइप का मतलब किससे है, inelastic scattering. In this type of scattering of photon by phonon, phonon there will be two cases, या फिर ऐसे बोलते हैं either, either phonon is created, created और एब्जॉर्ब, या तो क्या होगा, क्रिएट होगा, या फिर वो क्या होगा, एब्जॉर्ब होगा, या फिर आइदर क्रिएशन और एब्जॉर्प्शन, इसको यही बोल सकते हैं आइदर, अ, क्रिएशन या, या फिर और क्या, और लेके क्या बोल सकते हो, और इसे क्या बोलते हैं, either, either creation, creation, creation C है, क्रिएशन और absorption, absorption of phonon. ठीक है, या तो Phonon क्या होगा, क्रिएट होगा, या फिर क्या होगा, एब्जॉर्ब होगा। किस बेसिस पर बोला, because it is a inelastic scattering, या बोल सकते हैं इनइलास्टिक इंटरेक्शन। क्लियर बात ना। अब देखो किसी एक एग्जांपल को लेकर चलते हैं, या फिर या तो हम किसको लेकर चलेंगे, एब्जॉर्प्शन को लेकर चलेंगे, या फिर हम किसको लेकर चलेंगे, इमिशन, अ, इमिशन को लेकर चलेंगे, और उसके बेसिस पर इसे क्या करने की, समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो let us consider, let us consider, consider in our case, in our case, uh, during, during scattering of, scattering of photon, photon by phonon, phonon, a phonon is created, या फिर एब्जॉर्ब लिखो, a phonon, a phonon is absorb। ठीक है, दोनों चीज़ें कर सकते हो आप, मैंने एब्जॉर्ब ले लिया, एब्जॉर्ब। ठीक है, एक Phonon क्या हो रहा है यहाँ पर, एब्जॉर्ब हो रहा है। अब देखो सो ग्राफिक, अ, एक डायग्राम से कैसे दिखा सकते हैं, ऐसे दिखा सकते हैं कि अज्यूम कर लो क्या क्या चाहिए हमको, एक फोटोन चाहिए और एक क्या चाहिए, Phonon चाहिए। ठीक है, तो अज्यूम कर लेते हैं कि इस तरीके से मेरे पास ये क्या है, फोटोन है। हमने पढ़ा था कि Phonon कैसे दिखा, फोटोन कैसे दिखाते हैं, ऐसे दिखाते हैं। तो दिस इज अवर Photon, ये चीज़ क्या है, मेरा फोटोन है। और अज्यूम करो इस फोटोन की जो फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है, या फिर फ्रीक्वेंसी कितनी है, म्यू है, और एंगुलर फ्रीक्वेंसी कितनी है, ओमेगा पी एच है। ठीक है, और जिस डायरेक्शन में जा रहा है उस डायरेक्शन में जो वेव वेक्टर है अज्यूम कर लिया वो कितना है, के है। ठीक, अब कुछ ऐसा अज्यूम करते हैं कि यहाँ से क्या आया, कोई एक Phonon आया, इस तरीके से एब्जॉर्ब हो रहा है तो Phonon को इसके पास आना पड़ेगा। यहाँ से क्या आया, Phonon, Phonon कैसे दिखाते हैं हम यूँ करके, यहाँ से एक Phonon आया और अज्यूम कर रहे हैं कि इस Phonon की जो फ्रीक्वेंसी है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, वो कितनी है, ओमेगा है। और जिस डायरेक्शन में ये Phonon आ रहा है उस डायरेक्शन में जो वेव वेक्टर है वो क्या है मेरे पास, क्यू है, ठीक है। उस डायरेक्शन वेव वेक्टर क्या है, क्यू है। अब देखो यहाँ से क्या आया, Phonon आया, यहाँ से क्या आया, फोटोन होया आया, दोनों क्या हुए, स्कैटर हुए, दोनों की स्कैटरिंग हुई। इसका मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, एब्जॉर्प्शन हो रहा है, क्योंकि दोनों एक दूसरे की ओर आ रहे हैं, तो क्या होगा, एब्जॉर्ब होगा। और जब भी एब्जॉर्ब होगा तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से स्कैटर्ड हो जाएगा। कौन, ये फोटोन क्या होगा, स्कैटर्ड होगा। अज्यूम कर लो ये scat after scattering this phonon is went in this direction, इस डायरेक्शन में चला गया आफ्टर स्कैटरिंग, ऐसा बोल सकता हूं मैं, ठीक है। और अज्यूम कर लो कि आफ्टर स्कैटरिंग इस जिस डायरेक्शन में गया उस डायरेक्शन में जो मेरे पास वेव वेक्टर है वो कितना है मेरे पास, के प्राइम है। और after scattering this is inelastic scattering, then there will be the change in of frequency. और अज्यूम करो इसकी फ्रीक्वेंसी चेंज हो कितनी हो गई है, ओमेगा पी एच प्राइम हो गई है, ठीक है। कितनी होगी इसकी frequency, omega P H prime हुई। ओके, तो कुछ इस टाइप की सिचुएशन हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है कि यहाँ से क्या आया, एक फोटोन आया, यहाँ से क्या आया, एक Phonon आया। इस फोटोन ने इस Phonon को क्या किया, एब्जॉर्ब किया, और एब्जॉर्ब करने करने से ये फोटोन क्या हो गया, स्कैटर्ड हो गया। और जिस डायरेक्शन में स्कैटर्ड हुआ वो डायरेक्शन कौन सी है, ये वाली है। और स्कैटर्ड होने से इस फोटोन की जो मेरे पास फ्रिक्वेंसी है उसमें चेंज आया और उसके वेव वेक्टर में भी क्या आया, चेंज आया। फ्रीक्वेंसी चेंज हो कितनी हो गई है, पहले कितनी थी, ओमेगा पी एस थी, अब कितनी हो गई है, ओमेगा पी एस डैश हो गई है। पहले जो मेरे पास वेव वेक्टर था वो क्या था, के था, अब वेव वेक्टर क्या हो गया मेरे पास, के प्राइम हो गया है। इतना समझ में आया आपको। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है, या फिर हाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि चलो पहले डायग्राम बना लेते हैं फिर लिखेंगे नीचे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको, या फिर डायग्राम में अब बन गया है, अब इसको थोड़ा सा क्या करते हैं, रीअरेंज करते हैं, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, देखो यहाँ पर कुछ ऐसा लिख सकता हूँ, इसको कैसे इक्विवेलेंट, देखो अब ये क्या है, एक टाइप से वेक्टर अज्यूम कर लूँ कि ये के प्राइम वेक्टर है और एक के वेक्टर है और ये क्यू वेक्टर है। देखो मैं वेक्टर को पैरेलली शिफ्ट कर सकता हूँ, नहीं कर सकता हूँ, कर सकता हूँ। देखो ये जो ये वाला वेक्टर है, ये वाला, इसको तो ऐसे रहने दो, यानी जो के है उसको ऐसे रहने दिया मैंने, ये क्या है मेरा के है, तो दिस इज के वेक्टर। देखो अब इसको पैरेलली शिफ्ट करके इसको इससे मिला दूँ, ऐसे यहाँ से पैरेलली शिफ्ट करो, यहाँ मिला दो, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, देखो यूँ करके ये ऐसे आ जाएगा, नहीं आएगा, ये ऐसे आ जाएगा, ठीक है। ये वाला इसको पहले शिफ्ट किया, यहाँ पर रख दिया, इसको यहाँ से पहले शिफ्ट किया, इधर रख दिया, तो ये ऐसे आ गया, ठीक है। अब देखो ये क्या है मेरे पास, क्यू है, तो क्यू कैसे आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा, इसको पहले शिफ्ट करके यहाँ रख दूंगा तो ये क्या आ जाएगा मेरा यहाँ से, दिस इज क्यू, तो दिस वन इज क्यू, ये क्या हो गया, क्यू हो गया। तो ये क्या है, के है, और ये क्या है मेरे पास यहाँ, के प्राइम है, और ये क्या है मेरे पास, क्यू है, है कि नहीं क्यू, ठीक ना। एक चीज़ और, ये क्या है, इसकी इंसिडेंट डायरेक्शन है, ये क्या है, इंसिडेंट डायरेक्शन है, और इंसिडेंट डायरेक्शन से अज्यूम कर लो कितना एंगल बना रहा है, फाई एंगल बना रहा है। कितना एंगल बना रहा है, फाई एंगल। तो ये एंगल क्या होगा मेरा, फाई होगा, होगा या नहीं होगा? ये एंगल भी क्या होगा, फाई होगा। और इस एंगल फाई को हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ स्कैटरिंग बोलते हैं। यानी इनिशियल डायरेक्शन से जिस डायरेक्शन में आफ्टर स्कैटरिंग जो फोटोन है वो स्कैटर्ड हुआ, उसी को हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ स्कैटरिंग बोलते हैं। तो जो फाई है यहाँ पर वो क्या है हमारा, एंगल ऑफ स्कैटरिंग है। ओके, ये जो तीर है थोड़ा सा ऊपर बना दूँ मैं, ठीक है, इस तरीके से ये है, ठीक, क्लियर हुई बात। तो ये क्या हो गया मेरा यहाँ पर डायग्राम हो गया, ठीक। यानी इस तरीके की इस, इस पूरे डायग्राम को मैं इस तरीके से क्या कर सकता हूँ, रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। अब ऐसा करने से हमें फ़ायदा क्या हुआ, देखो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ से, मैं ये लिख सकता हूँ कि K plus Q is equal to K prime लिख सकता हूँ, ठीक। तो पहले इसको कुछ नाम दे दो, ठीक है, मैं एक फिगर वन बोल दूँ, ठीक है। तो इससे पहले मैं यहाँ पर जो कुछ हुआ उसे लिखाना चाह रहा हूँ, फिर मैं यहाँ पर क्या लगाऊंगा, ये लॉ लगाऊंगा। लॉ लगाने से क्या आ जाएगा, देखो K is K plus Q is equal to K prime आ जाएगा, उसको मैं लास्ट में लिखना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो पहले मैं कुछ यहाँ पर लिखाना चाह रहा हूँ, तो लिखो यहाँ पर, यानी ये जो यहाँ पर हुआ इसको मैं एक थ्योरेटिकल रूप देना चाह रहा हूँ। तो लिखो let us consider, let us consider a photon, a photon of frequency of frequency mu. जब खाली फ्रीक्वेंसी बोल रहा हूं तो म्यू है, अगर मैं एंगुलर फ्रीक्वेंसी बोल रहा हूं कितना है वो ओमेगा पी एच है। Frequency mu is and wave vector, and wave vector कितना है, वेव वेक्टर कितना है, के है। Wave vector k is propagating, propagating, propagating. अब ये कहाँ प्रोपेगेट कर रहा होगा, किसी क्रिस्टल में, ठीक है, कहाँ प्रोपेगेट कर रहा होगा, किसी क्रिस्टल में। Is a propagating in any crystal, any crystal. अगर वो क्रिस्टल है तो उसकी कुछ ना कुछ क्या होंगी, प्रॉपर्टी होंगी, और उनमें से एक प्रॉपर्टी क्या होती है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होती है। तो इसका क्या होगा, कुछ ना कुछ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा। अब फोटोन है यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, यानी सिंपल बोलते तो लाइट है, तो लाइट का ट्रेवल करना या फिर लाइट की किसी एक मटेरियल में, किसी मीडियम में जो वेलोसिटी होती है किस पर डिपेंड करती है, जो उस मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उस पर डिपेंड करती है। तो यहाँ पर जो क्रिस्टल है मेरा उसका भी कुछ ना कुछ क्या होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा। तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, let us consider a photon of frequency nu and wave vector k is propagating in any crystal of, of, uh, refractive index, of refractive index n. कितना है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, एन है। Then, then velocity of, velocity of photon, photon in this crystal, in this crystal is written as, is written as, कैसे लिखेंगे बताओ, written as कैसे लिख देंगे कि velocity v is equal to, uh, velocity v is equal to क्या हो जाएगा, बताओ क्या हो जाएगा। देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, n is equal to C upon V होता है। हमने पढ़ा है कि speed of photon in vacuum divided by speed of photon in medium in any particular medium is equal to किसके बराबर होता है मेरे पास, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर होता है। क्लास एट्थ में पढ़ा था पहली बार हमने, ठीक। And here from here we can write that this v is equal to C upon कितना आ गया मेरे पास, एन आ गया। कितना आ गया, सी अपॉन एन आ गया, ठीक। अब, अब देखो इसकी जो एंगुलर फ्रिक्वेंसी है वो कितना है मेरे पास, ओमेगा पी एच है। Since, since omega P H, omega P H be the angular frequency, angular frequency, frequency of photon, किसकी बात हो रही है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी ऑफ फोटोन है। तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो this omega P H is equal to कितना होता है, टू पाई बाई टी होता है, ठीक है। ओमेगा पी एच यानी angular frequency equal to two pi by T होता है ना। उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करूँ मैं तो इसे क्या लिखता हूँ, देखो मैं इसे लिखता हूँ मैं टू पाई बाई, इसे लिखता हूँ मैं कितना, लैम्डा अपॉन वी लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता हूँ बताओ, ठीक है। लैम्डा क्या है, वेवलेंथ है। देखो, अ, कुछ इस तरीके का है ना मेरे पास, ये क्या थी, इस तरीके से एक वेव है, ठीक है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक जो डिस्टेंस है वो कितनी है, लैम्डा है। और लैम्डा डिस्टेंस ट्रेवल करने में जितना टाइम कोई वेव लेती है उसे हम क्या बोलते हैं, उसका टाइम पीरियड बोलते हैं। तो यहाँ से यहाँ जाने में उसने कितना टाइम लिया, टी टाइम लिया। और ये किस वेलोसिटी से चल रही है इस डायरेक्शन में, वी वेलोसिटी से चल रही है, अभी मैंने बोला, ठीक है, क्योंकि ये मीडियम में चल रही है और मीडियम में उसकी स्पीड या वेलोसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो यहाँ से मेरे पास जो लैम्डा इक्वल टू आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, वी इंटू टी आ जाएगा। अब यहाँ पर टी लिखना है मेरे को, तो टी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, लैम्डा अपॉन वी आ जाएगा, ठीक है। ये कहाँ से आ समझ में आया, तो उसको उठा कहाँ रख दो, इधर रख दो। तो यहाँ से मेरे पास omega P H is equal to कितना आ जाएगा, ये टू पाई बाई लैम्डा और ये वी ऊपर आ जाएगा, ऐसा कुछ हो जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास omega P H this two pi by lambda, two pi by lambda is equal to क्या होता है, वेव वेक्टर के बराबर होता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, के आ जाएगा और इंटू कितना हो जाएगा, ये वी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ओमेगा पी एच और वेव वेक्टर और के के बीच रिलेशन क्या आ गया कि omega P H is equal to कितना आ गया, के इंटू वी आ गया। एंड ध्यान रखना है वी क्या है यहाँ पर, velocity of photon in this particular crystal, ठीक है, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, एन है। क्लियर है बात ना। अब यहाँ से आप वी की जगह ये भी लिख सकते हो, तो इसे मैं और क्या लिख सकता हूँ, देखो इसे मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ कि के सी बाई एन लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ, के सी बाई एन लिख सकता हूँ। And here C is speed of light in vacuum, here C is, जो मेरे पास सी है, हेयर जो सी है वो क्या है, speed of light, L I G H T, light in free space, in free space, ठीक है। और वो कितनी होती है आप सबको पता होना चाहिए, कितनी होती है, three into ten to the power eight metre per second के ऑर्डर की होती है, कुछ ऐसा होता है, ठीक। और जो के है वो हमको पता है, जो के है मेरे पास वो क्या है, wave vector of incident photon है। ये क्या है मेरे पास, wave vector, wave vector of incident photon है, ठीक है। और, और क्या है मेरे पास यहाँ पर, एन है, एन क्या है मेरे पास, refractive index, refractive, refractive index of किसकी बात हो रही है, क्रिस्टल, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ क्या है, क्रिस्टल है, ठीक है। इतना समझ में आया। अब देखो, अब ये तो किसकी बात हो गई, यहाँ तक की बात हो गई, यानी ये जो है, ये जो फोटोन है उसके, उसका जो मतलब कैरेक्टर है वो कैसा है, वो कुछ इस तरह का कैरेक्टर है। यानी इस पूरे से हमने क्या दिखाया, इस फोटोन के बारे में डिस्कस किया कि कोई ये फोटोन इंसिडेंट हो रहा है किसी क्रिस्टल में, जिस क्रिस्टल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, एन है, तब उस क्रिस्टल में जो फोटोन की वेलोसिटी होगी या स्पीड होगी वो कितनी होगी, इतनी होगी। अगर उस फोटोन की जो एंगुलर फ्रिक्वेंसी है वो ओमेगा पी एच है और सिंपल फ्रिक्वेंसी कितनी है, म्यू है, तब हम इस तरीके से यहाँ पर लिख सकते हैं कि omega P H equal to two pi by T लिख सकते हैं, एंड दिस थिंग दिस थिंग ऐसा कुछ लिख सकते हैं। देखो एक चीज़ और, यहाँ पर मैं वन अपॉइंट टी का लिखता हूँ, न्यू लिख सकता हूँ, तो इसे मैं ये भी लिख सकता था, ठीक है, कैसे लिख सकता, ऐसे लिख सकता कि this is two pi into nu, ऐसा होता है ना कि one upon T equal to क्या होता है, दिस फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ से मेरे पास क्या आएगा, omega P H, P H equal to two pi nu भी, ऐसा भी लिख सकता हूँ, ठीक। तो यहाँ पर, यहाँ पर तो कोई डाउट नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं ये हुआ क्या हुआ, ये फोटोन इससे टकराया और किससे टकराया, इस Phonon से टकराया, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो, लेट अस कंसीडर, ठीक है, let us consider a phonon, a phonon is absorbed, is absorbed, a phonon of, उसके कैरेक्टर लिखो कैसा है वो, a phonon of frequency, frequency of frequency omega, उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, ओमेगा है, एंड वेव वेक्टर ओमेगा जब भी बात हो रही है तो किस कौन सी फ्रीक्वेंसी है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी है। मैं नहीं भी लिख रहा हूँ तो आपके दिमाग में होना चाहिए कौन सी फ्रीक्वेंसी है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी है। Let us consider the a phonon of frequency omega and wave vector, wave vector Q, इसका वेव वेक्टर कितना है, क्यू है, वेव वेक्टर कितना है, क्यू है, is absorbed by, is absorbed, absorbed by photon, by photon, photon, then, then from figure one, then from figure one, from figure one क्या लगा दो, कंजर्वेशन ऑफ वेव वेक्टर, या फिर then in figure one, in या फ्रॉम लिख दिया, चलो ठीक है, फ्रॉम फिगर वन अगर यहाँ पर क्या लगाऊं मैं, conservation of, conservation of momentum लगाऊं या फिर वेव वेक्टर लगा दो पहले, कंजर्वेशन ऑफ वेव वेक्टर क्या हो जाएगा, देखो लगाओ कंजर्वेशन ऑफ वेव वेक्टर क्या हो जाएगा, this plus this equal to this, तो कितना आ जाएगा मेरे पास यहाँ पर, जो मेरे पास के प्राइम वेक्टर होगा वो किसके बराबर हो जाएगा मेरे पास, के वेक्टर प्लस क्यू वेक्टर के बराबर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से हम देख सकते हैं ऐसा कुछ हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पर क्या, क्या लगाऊँ, आप कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाऊँ तो क्या करना पड़ेगा, इस पूरी इक्वेशन को एच कट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अब लिखो यहाँ पर क्या, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, क्या लगा दो, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा दो। अगर मैं conservation of momentum, C O M का मतलब क्या होता है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम होता है, मतलब हमारी भाषा में होता है, वैसे मत लिख देना, एग्जाम में आप लोग आपको पूरा लिखना है कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम कितना हो जाएगा, दोनों, दोनों किससे मल्टीप्लाई करो, एच कट से मल्टीप्लाई कर दो। तो यहाँ से मेरे पास H cut K prime is equal to कितना आ जाएगा ये, एच कट के प्लस कितना आ जाएगा, एच कट क्यू आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, angular sorry conservation of momentum हो गया। अब क्या लगा देंगे, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगा दो, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, और इन सबको कुछ इक्वेशन बोल दो, इसे बोल दो क्या, इक्वेशन नंबर वन, इसे बोल दो क्या, इक्वेशन नंबर टू। यहाँ पर क्या लगा दो, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगा दो। तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी क्या हो जाएगा, अब ये भी इस इन सबके एनर्जी है, तो कितना आ जाएगा ये, H cut omega P H prime, क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी ली है हमने, ओमेगा पी एच प्राइम ले रखी है, and this is equal to H cut omega P H plus H cut omega, ठीक है। तो ऐसा आ गया। तो this is our conservation of energy. ये चीज़ क्या होगी मेरी, कंजर्वेशन एनर्जी होगी। सेट इज इक्वेशन नंबर थ्री, ये क्या होगी मेरी इक्वेशन नंबर थ्री होगी ना। अब देखो, अब मैं यहाँ पर कुछ एक ऐड करना चाह रहा हूँ, ओ सॉरी सॉरी काट दिया, चलो रहने दो। देखो मैं एक स्टेटमेंट पास कर रहा हूँ, वो स्टेटमेंट कुछ ऐसा है कि जो ये ओमेगा पी एच है वो बहुत बड़ा है किसके कंपेयर में, ओमेगा के कंपेयर में। देखो ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ उसे मैं एक्सप्लेन भी करूँगा। देखो अगर मैं ये क्या है, this is frequency of this photon, since ऐसा बोल रहा हूँ मैं, सिंस लिख के चलो, omega P H is greater than greater than omega, ऐसा है। एंड क्वेश्चन है वाई, ऐसा क्यों है, ठीक है। अब ये सुनो, ऐसा इसलिए है, क्यों है। अब हो, होता क्या है, ओमेगा पी एच क्या होता है, अगर मैं लिखना चाहूँ यहाँ पर, जो ओमेगा पी एच होता है ये किसके बराबर होता है, हम्म, अभी हमने डिस्कस किया था ना, किसके बराबर होता है, के इंटू वी के बराबर होता है, होता नहीं होता है, के इंटू वी के बराबर होता है। और जो ओमेगा है वो किसके बराबर होगा मेरे पास, ओमेगा क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस Phonon है, तो इसे क्या लिख सकता हूँ मैं, के की जो कितना आ जाएगा, क्यू आ जाएगा, और वी की जो कितना आ जाएगा मेरा, सिंपल सा, वी क्या है, वेलोसिटी ऑफ Phonon, और वेलोसिटी ऑफ Phonon का मतलब क्या हुआ, velocity of sound, because this phonon is actually sound, ठीक है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, वेलोसिटी ऑफ साउंड आ जाएगा। ये चीज़ क्या है, वेलोसिटी ऑफ लाइट है इन दैट पर्टिकुलर मीडियम। इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ मैं, देखो कि omega P H is equal to K C upon N. अभी हमने लिखा था ना कि V is equal to C upon N होता है, और तो यहाँ पर मेरे पास ओमेगा इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, इसको ऐसे रहने दो कि, अ, Q into V S. S क्या है यहाँ पर, velocity of sound, and this velocity of sound is equal to the velocity of photon या फिर speed of photon, because this photon is actually या फिर vibration of photon is actually sound wave, ठीक है। जो फोटोन है वही क्या है, साउंड वेव है, ठीक। तो ये क्या है, वेलोसिटी ऑफ फोटोन है, और ये क्या है, this c upon n, this is velocity या फिर स्पीड ऑफ फोटोन है। तो मैं यहाँ से क्लियरली देख सकता हूँ कि this c is greater than greater than V S, ऐसा होता है नहीं होता है, ठीक। जो वेलोसिटी ऑफ साउंड होती है वो वेलोसिटी ऑफ फोटोन से या फिर स्पीड ऑफ फोटोन से क्या होती है, बहुत ही कम होती है ना, वो टेन टू दी पावर एट की ऑर्डर की होती है और ये कुछ 300-400 किलोमीटर पर, पर आवर की होती है, ठीक है। तो यानी इन दोनों में क्या है, बहुत ज़्यादा अंतर है। तो ये क्या दिखा रहा है हमको कि c is greater than greater in compare to V S. अगर c is greater than greater than यानी ये टर्म क्या है, बहुत बड़ा है इससे, तो इसका मतलब क्या होगा, हम क्या बोल सकते हैं, this omega P H is greater than greater than omega, ऐसा बोल सकता हूँ नहीं बोल सकता हूँ मैं, ठीक। अगर ऐसा है तो इसलिए क्या है, ऐसा है, तो जो यहाँ पर मैंने लिखा वो बिल्कुल सही लिखा कि this omega P H is very यानी मच मच लार्जर देन ओमेगा, यानी इसकी फ्रीक्वेंसी से, इस Phonon की फ्रीक्वेंसी से इस फोटोन की फ्रीक्वेंसी क्या है, बहुत ज़्यादा है, यानी इसके कंपेरेबल नहीं है, यानी इससे बहुत ज़्यादा है। अगर ये इससे बहुत ज़्यादा है तो दिस इम्प्लाइज दैट, तो ये हमको क्या कहता है कि this omega P H, omega P H, या फिर ऐसा लिख सकता हूँ मैं क्या, H cut omega P H plus H cut omega is approx equal to H cut omega P H, ऐसा बोल सकता हूँ नहीं बोल सकता हूँ। देखो ये बहुत बड़ा है, ये टेन टू दी पावर एट के ऑर्डर का है, अभी नहीं, एच कट को हटाने के बाद की बात कर रहा हूँ, ये बहुत बड़ा है और ये बहुत छोटा है, तो इस बहुत बड़े में बहुत छोटा जोड़ने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। यानी मेरे पास 10 लाख रुपया है और आपने मेरे को 50 पैसा दे दिया, क्या मैं खुश हो जाऊंगा? मैं नहीं खुश होऊंगा। यानी मेरी इनकम में कोई बहुत बड़ी बढ़ोतरी हो जाएगी? नहीं होगी, यानी नेग्लेक्ट टाइप की बढ़-, बढ़ोतरी होगी, यानी इतनी बढ़ोतरी होगी कि मैं उसको नेग्लेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो ओमेगा एच कट ओमेगा है वो वैसा ही काम कर रहा है, किसके कंपेयर में, H cut omega P H के कंपेयर में। तो इन दोनों का सम अप्रॉक्स इक्वल टू होगा किसके बराबर, H cut omega P H के बराबर। तो नाउ, नाउ अब in equation two three, now in equation, in equation three, equation three में देखो कितना हो जाएगा मेरे पास, देखो ये H cut omega P H prime is approx equal to किसके आ जाएगा, इसके आ जाएगा, और ये किसके बराबर है, H cut omega P H के बराबर है। एंड यहाँ से एच कट से एच कट कैंसिल हो गया, तो यहाँ से मेरे पास omega P H prime is approx equal to H cut omega P H, ठीक है। यानी स्कैटर्ड फोटोन की फ्रीक्वेंसी लगभग बराबर हो जाएगी किसके, इंसिडेंट फोटोन की फ्रीक्वेंसी के, क्योंकि ये क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ स्कैटर्ड फोटोन है और ये क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट फोटोन है। अगर मैं ऐसा केस लेके चलूं जो कि एक्चुअल में होता है ऐसा केस, तो लगभग क्या होती है, इनकी फ्रीक्वेंसी बराबर होती है, एग्जैक्ट बराबर नहीं होती है, लगभग क्या होती है, बराबर होती है। नाउ सेम चीज़ हम किसके लिए देख सकते हैं, वेव वेक्टर के लिए देख सकते हैं। इधर देखो, अब देखो अगेन यहाँ पर जो के है, ठीक, इधर देखो, अब ऐसा कुछ है मेरे पास, इसको यहाँ से भी देख सकते हो आप, यहाँ से भी देख सकते हो, इधर से देखना, इधर से देखना आसान होगा मेरे ख्याल से। ये क्या है मेरे पास, ओमेगा पी एच है ना। Omega P H equal to क्या होता है, टू पाई बाई, इसको टी प्राइम बोल दूँ मैं, इसका time period, and this is approx equal to two pi by T, ऐसा बोल सकता हूँ, नहीं बोल सकता हूँ, बोल सकता हूँ। ओके, ना अब ये क्या आ जाएगा मेरे पास, two pi by divided by, okay, इसको मत लिखो, ये हमने भी किया है ना, इस सीधे सीधे यहाँ से कर दें, सीधे यहाँ से कर दो। देखो क्या है मेरे पास, omega P H equal to ये, ये, ये चीज़ है कि, तो omega P H, omega P H equal to कितना है, के इंटू वी है, तो ओमेगा पी एच प्राइम क्या हो जाएगा, के प्राइम इंटू वी हो जाएगा, क्योंकि वेलोसिटी तो वही रहेगी ना, वेलोसिटी थोड़ा चेंज होगा, सेम क्रिस्टल सेम है, velocity is depend upon refractive index, ठीक है, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड वेलोसिटी दोनों क्या रहेगी, सेम रहेगी, लेकिन दोनों ओर वेव वेक्टर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। यहाँ वेव वेक्टर क्या हो जाएगा, के प्राइम, और यहाँ क्या हो जाएगा, के हो जाएगा। ये कहाँ से लिखा, ये यहाँ से लिखा, ठीक है, थोड़ी देर बाद में पढ़ा है, पढ़ा है ये, ये कहाँ से आया करके। ओके, तो यहाँ से वी से भी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से मेरे पास के प्राइम इक्वल टू कितना आ जाएगा, के आ गया। देखो अगर इसी को वेक्टर मैग्नीट्यूड के टर्म में लिखो तो ऐसा भी लिख सकते हैं किसी किसी बुक में कि दिस के प्राइम का मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू के का मैग्नीट्यूड और अप्रॉक्स इक्वल टू, लगभग बराबर होगा, ठीक है, एग्जैक्ट बराबर नहीं होगा, लगभग क्या होगा, बराबर होगा। तो यहाँ से हमको पता चल रहा है कि if omega P H prime is approx equal to, uh, omega P H, then this K prime is approx equal to K, यानी जो के प्राइम और के हैं इनका मैग्नीट्यूड लगभग क्या होगा, सेम होगा। क्या बोल रहा हूँ कि जो के प्राइम और के होगा उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, लगभग क्या होगा, सेम होगा। अगर उनका मैग्नीट्यूड लगभग सेम है then this figure one can be modified as, तो देन, तो इसके बाद क्या लिखना, then figure one, figure one can be modified as, modified as, कैसे मॉडिफाइड किया जा सकता है, सिंपल क्या हो जाएगा, अभी ये दोनों की लेंथ आपको थोड़ा बहुत अलग अलग दिख रही है, अब इन दोनों का जो मैग्नीट्यूड होगा वो क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो इसको मॉडिफाई कर दें, तो इसे मिटाता हूँ, मैं इधर मॉडिफाई करता हूँ, देखो क्या हो जाएगा। अभी बनाना मत, मैं पहले इसको एक आसान तरीके से बनाता हूँ, आप फिर बनाना, ठीक। तो कुछ इस तरीके से इसको मैंने के बोल दिया, अब इसी के बराबर लगभग क्या होगा, बराबर होगा। ये क्या है मेरे पास, के वेक्टर है, इसी के बराबर, ठीक है, कहीं यहाँ पर आएगा ये, यहाँ से यूँ करके, and this is our K prime, ठीक है, ये क्या है मेरा के प्राइम। अब दोनों फोटोन है तो इसको फोटोन से रिप्रेजेंट कर देंगे हम यूँ करके, ठीक है, और ये भी फोटोन है हमारा, तो इसको भी ऐसे रिप्रेजेंट कर दो, ठीक है। और इन दोनों के बीच में यहाँ पर क्या है, क्यू है, तो ये क्या हो जाएगा इस तरीके से क्यू हो जाएगा, this is our Q vector, ठीक। लग नहीं रहे क्या बराबर, ठीक है, बराबर है, ठीक है। आप स्केल से बना सकते हो, ये दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है, बराबर है, and this and this both are equal, and this is angle phi, ये एंगल क्या है मेरा, फाई है, इसे हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ स्कैटरिंग बोलते हैं, ठीक ना। अब देखो, अब इसका मतलब ये कैसा ट्रायंगल है, एक आइसो स्केल ट्रायंगल है। आइसो स्केल ट्रायंगल की क्या खासियत रहती है कि आइसो स्केल ट्रायंगल में दो साइड क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, और तीसरी साइड क्या होती है, डिफरेंट होती है। तो यहाँ पर भी ये साइड इस साइड के क्या है, इक्वल है, लेकिन इससे क्या है, डिफरेंट है। वो हमको कहाँ से पता चल रहा है, यहाँ से पता चल रहा है, ठीक। और ये जो एंगल है वो क्या है, फाई है। अगर मैं क्या करूँ, इसको बाइसेक्ट करूँ, इसको क्या करूँ, इस तरीके से बाइसेक्ट करूँ, तो यहाँ पर ये कितना बनाएगा, 90 डिग्री बनाएगा, नहीं बनाएगा, ऑब्वियसली बात है बनाएगा। कब, जब मैं इसको क्या करूँगा, बाइसेक्ट करूँगा, तो ये जो एंगल होगा वो क्या हो जाएगा मेरे पास यहाँ पर फाइव बाई टू हो जाएगा। ये एंगल कितना हो जाएगा, फाइव बाई टू। अगर इसको मैं बाइसेक्ट कर रहा हूँ, अगर ये पूरा कितना है, फाइव है, तो इसका जो हाफ होगा कितना हो जाएगा, फाइव बाई टू हो जाएगा। अगर मैं अब यहाँ पर क्या लगाऊँ, अगर उस, उसको नाम दूँ मैं कुछ, इसे मैं बोल दूँ क्या ए, इसे मैं क्या बोल दूँ बी, इसे मैं क्या बोल दूँ ओ, और इसे मैं क्या बोल दूँ सी। तो अगर मैं बोलूँ किसमें, इन ट्रायंगल बी ओ सी, अगर मैं ट्रायंगल बी ओ सी में देखूँ, यहाँ पर क्या लगाऊँ मैं, sine theta five by two लगाऊँ, क्या लगाऊँ, sine five by two. Then this sine five by two is equal to कितना हो जाएगा, देखो क्या होता है साइन इक्वल टू, लंब बट्टे कर्ण होता है, तो लंब कितना है यहाँ पर, ये सी बी क्या है, लंब है, तो कितना हो जाएगा सी बी अपॉन क्या आ जाएगा मेरे पास, C B upon this thing, this thing is कर्ण, यानी कितना आ जाएगा के, ऐसा कुछ आ जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास, यहाँ पे इसको पहले लिख दो, यहाँ पर कितना है ये ओ बी, तो यहाँ से मेरे पास sine five by two is equal to C B की वैल्यू, यानी इस पूरे का हाफ, क्योंकि उसको बाइसेक्ट करेगा ये, इस पूरे का हाफ होगा, दिख नहीं रहा है लेकिन करेगा, हाँ यहाँ पर थोड़ा बहुत दिख नहीं रहा, अगर ऐसे बना सकते हो आप फिलहाल, ठीक है। एक ट्रायंगल है यूँ करके, और ये अब यहाँ पर सही दिख रहा है, and these two side are equal and this angle is phi, ये एंगल है क्या है, फाई है, इसको बाइसेक्ट कर रहा है यूँ करके, ठीक है, यूँ करके बाइसेक्ट कर रहा है, तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर कितना एंगल बनाएगा ये, 90 डिग्री बनाएगा। और इसको मैंने क्या बोला है यहाँ पर, ओ बोला है, इसे मैंने ए बोला है, इसे मैंने बी बोला है, और इसे मैंने सी बोला है। हम इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, ओ ए सी, सॉरी क्या है मेरे पास, बी ओ सी ट्रायंगल की बात कर रहे हैं। तो बी ओ सी ट्रायंगल में ये जो हमारे पास एंगल होगा ये कितना होगा, फाइव बाई टू होगा। तो इसके सामने ये क्या हो जाएगा मेरे पास, परपेंडिकुलर, ये क्या हो जाएगा मेरे पास, हाइपोट-, हाइपोटेनस, ओके, ये क्या हो जाएगा हाइपोटेनस, और ये क्या हो जाएगा मेरा बेस हो जाएगा, ठीक है, जिसमें दोनों एंगल होते हैं उसे क्या बोलते हैं, बेस। तो ये क्या है परपेंडिकुलर, और ये क्या होगा मेरा हाइपोटेनस होगा, ठीक। तो यहाँ पर लगा देंगे tan phi by two, tan phi by two equal to क्या होगा, परपेंडिकुलर यानी बी सी, और बी सी की वैल्यू कितनी है, क्यू बाई टू है, यहाँ से देख सकते हो आप, this is Q by two, क्योंकि बैक साइड कर रखा है उसको, तो this thing is Q by two. तो यहाँ से मेरे पास Q by two upon O B कितना है मेरे पास, के के बराबर है, ठीक है, because O B is equal to इसका मैग्नीट्यूड यानी के का मैग्नीट्यूड क्या है, के है, ठीक। तो एक काम करो, तो यहाँ से मेरे पास sine phi by two is equal to कितना आ गया, के अपॉन क्यू अपॉन कितना आ गया, टू के आ गया। तो यहाँ से मेरे पास वेव वेक्टर ऑफ किसका निकल गया, ये Phonon का निकल गया। तो wave vector of phonon is equal to twice of wave vector of incident photon into sine phi by कितना आ गया, टू आ गया, ठीक है। तो ये क्या निकल गया मेरे पास, वेव वेक्टर ऑफ फोटोन और Phonon और wave vector of incident photon के बीच क्या निकल गया, रिलेशन निकल गया, जहाँ पर जो फाई है वो क्या है, एंगल ऑफ स्कैटरिंग है, ठीक है। तो इस एंगल को क्या करना है आपको याद रखे रहना है। यहाँ पर क्या बना दो, इस तरीके से स्टार बना दो। नाउ अब क्या हम इसको और मॉडिफाई कर सकते हैं, आंसर है हाँ जी कर सकते हैं। देखो ये रिलेशन है मेरे पास, देखो सिंस we know कि जो ओमेगा पी एच होता है वो क्या होता है मेरे पास, के इंटू वी होता है, ठीक है, अभी हमने पढ़ा है। और के क्या है, ये चीज़ है। और, और क्या लिख सकते हैं हम यहाँ से, जो ओमेगा पी एच है वो क्या है मेरे पास, के इंटू we की जगह सी अपॉन ये आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ से फर्दर सॉल्व करूँ तो फर्दर सॉल्व करने के बाद के इज इक्वल टू कितना आ गया मेरे पास, इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा ये v into omega P H upon कितना आ गया, सी आ गया। इसको उठाए कहाँ रख दो, इधर रख दो। तो यहाँ से मेरे पास क्यू इज इक्वल टू कितना आ गया मेरे पास, ट्वाइस ऑफ वी इंटू, ये सही लिख रहा हूँ मैं, ये एन होता है ना मेरे ख्याल से, एन होता है, ठीक। क्या होगा ये एन होगा, तो यहाँ ये क्या आ जाएगा, एन हो जाएगा, ये सी है, ठीक। तो ये कितना हो गया मेरे पास, twice of N into omega P H upon C, और ये क्या आ गया मेरे पास यहाँ पर साइन फाइव बाई टू आ गया, ठीक है। And this is again this is the relation for या फिर एक्सप्रेशन फॉर क्यू। क्यू क्या है मेरे पास, wave vector of scattered, sorry wave vector of phonon है, क्या है, वेव वेक्टर ऑफ Phonon है। और एन क्या है यहाँ पर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। ओमेगा पी एच क्या है, angular frequency of incident photon है। सी क्या है, स्पीड ऑफ लाइट है। फाई क्या है, एंगल ऑफ स्कैटरिंग है, ठीक। क्लियर हुई बात। तो आज का ये लेक्चर क्या होता है यहीं पर समाप्त होता है। आई होप आपको डेरिवेशन क्या आया होगा, समझ में आया होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में क्या करेंगे, जो नेक्स्ट लेक्चर होने वाला है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, और उसमें क्या होंगे, कुछ इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें भी होंगी। ये थोड़ा ऐसी चीज़ें थी जिनको हमें पढ़ना ज़रूरी था, लेकिन ऐसा हो सकता है कि आप थोड़ा बहुत आपको अजीब सा फील हो सकता है कि मतलब क्यों ही पढ़ रहा हूँ मैं इसको, मैं ख़त्म क्यों नहीं होता है, <laughs> ऐसा कुछ फील होता होगा। लेकिन, लेकिन जो आने वाले लेक्चर हैं वो बहुत मज़ेदार हैं, और उस लेक्चर में क्या पढ़ेंगे हम, स्पेसिफिक हीट पढ़ेंगे, ठीक है। एक बहुत बेहतरीन तरीके से उसको समझेंगे, जितने भी वहाँ पर लॉ हैं स्पेसिफिक हीट से रिलेटेड, जितने भी एक्सप्लेनेशन है, quantum mechanical explanation, classical explanation, जितने भी एक्सप्लेनेशन है उनको हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।